हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? I am sure अच्छे ही होंगे। व्हाट्सएप में लेटेस्ट अपडेट में हुआ क्या है, पहले जो स्टेटस हम अपलोड करते थे वो स्टेटस का साइज तकरीबन 30 सेकंड्स का रहता था, लेकिन अब लेटेस्ट डेट्स के हिसाब से व्हाट्सएप पे अगर हम कोई वीडियो अपलोड करते हैं तो वो मैक्सिमम 15 सेकंड्स का ही रहेगा, यानी 30 सेकंड्स से अब वो चीज़ें रिड्यूस होकर मात्र 15 सेकंड्स तक रह गई हैं। इससे पहले जो अपडेट आया था उसमें क्या हुआ था, उसमें यह हुआ था कोई भी इमेज कोई भी वीडियो हम अगर शेयर करना चाहते हैं तो एक बार में मैक्सिमम 5 रेसिपेंट्स के साथ ही शेयर कर सकते हैं। सिक्योरिटी पर्पस पे इन चीज़ों को अपडेट किया गया है। फिर भी दिमाग में ज़रूर आता है क्या कोई ऐसा मेथड है जिसका अप्लाई करने के बाद अभी भी हम अपने व्हाट्सएप स्टेटस को 30 सेकेंड्स का अपलोड कर सके या 30 से भी ज़्यादा अराउंड 40 टू 45 सेकेंड्स का स्टेटस हम अपलोड कर सके। क्या अभी भी ऐसी कोई ट्रिक है जिसको इस्तेमाल करने के बाद हम एक ही बार में कोई भी इमेज या कोई भी वीडियो 5 से ज़्यादा रेसिपेंट्स के साथ एक ही क्लिक में शेयर कर सकें? या फिर हमारे दिमाग में ये भी आता है क्या ऐसी कोई ट्रिक है जिससे हम अपना लास्ट ऑनलाइन सीन किसी से हाइड करें या फिर एक फेक ऑनलाइन सीन शो करें। अभी क्या होता है कि अगर हम अपना ऑनलाइन सीन सिर्फ सिंपली हाइड कर लेते हैं तो सबसे हाइड हो जाता है, ठीक है, लेकिन अगर हम उसे अनहाइड करते हैं तो सामने वाले रेसिपेंट्स को ये पता चलता रहता है कब आप लास्ट टाइम ऑनलाइन आए थे, कब आप ऑनलाइन थे। तो अब क्या कोई ऐसा मेथड है जिससे हम एक फेक ऑनलाइन सेट कर दें लास्ट, इससे क्या होगा कोई भी देखेगा तो उसे वही पता चलेगा कि यार लास्ट टाइम आप उस समय आए थे। क्या ऐसा कोई कोई मेथड है जब हमारे साथ कोई मैसेज हमें करता है, जब हम मैसेज को रीड करें तो उसको पता ही ना चले कि हमने रीड कर लिया है, यानी उसके व्हाट्सएप पे ब्लू टिक ना लगे, वो तब लगे जब हम चाहें कि हाँ यार अब इसमें ब्लू टिक लगना चाहिए, सामने वालों को ये पता चल जाना चाहिए कि मैंने इस मैसेज को रीड कर लिया है। या फिर आप अगर ये भी चाहते हो कि जब आप किसी का व्हाट्सएप पे स्टेटस जो किसी ने अपलोड किया है अगर आप उसको देख लेते हो तो सामने वालों को ये पता ना चले कि आपने उसके स्टेटस को देख लिया है। आप ये सारी की सारी चीज़ें ट्राई करना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। आज के इस वीडियो में मैं सारा कुछ बताने वाला हूँ। आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कैसे आप अपने स्टेटस व्हाट्सएप स्टेटस को 15 टू 30 सेकेंड्स या 40 सेकेंड्स अराउंड का अपलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊंगा कैसे आप अपने व्हाट्सएप पे लास्ट सीन जो है आपका फेक लास्ट सीन सेट कर सकते हो। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कैसे हम अपने व्हाट्सएप पे किसी का अगर हम स्टेटस व्यू करते हैं तो सामने वाले को ये पता ना चले कैसे हम ये सब सेट करेंगे। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट और देखते हैं उसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा। अगर आप भी अपने व्हाट्सएप स्टेटस का साइज इंक्रीज़ करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके व्हाट्सएप का जो स्टेटस वीडियो स्टेटस हो गया है तकरीबन 15 सेकंड्स, आप उसे बढ़ाकर 40 टू 45 सेकंड्स करना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले आपको करना ये पड़ेगा कि अपने व्हाट्सएप का आप ले लीजिए बैकअप। बैकअप लेने के बाद उसे कर दीजिए अनइंस्टॉल। अनइंस्टॉल करने के बाद लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप उस लिंक को करिए फॉलो। करने के बाद जैसे आप उस लिंक पे हिट करेंगे, हिट करने के बाद आपके सामने एक पेज ओपन होगा। पेज आपके सामने दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको दिख रहा है जी बी व्हाट्सएप, ठीक है।
करने के लिए आप बिज़नेस whatsapp भी इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन आप gb whatsapp इंस्टॉल करेंगे तो आपको इसमें कुछ फीचर्स ज़्यादा मिल जाएंगे, ठीक है। इसको स्क्रॉल करते हुए आप नीचे चले जाएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है वर्जन डाउनलोड वर्जन 7.10। इस पे जो भी आपको इसके हिसाब से जो भी आपको अच्छा लगे आप उस पर हिट करके आप उसको कर लेंगे डाउनलोड। जैसे आप डाउनलोड बटन पे हिट करेंगे आप डाउनलोड पेज पे चले जाएंगे। पेज ओपन होने के बाद आपको स्पेशली करना क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है gb whatsapp A P K download latest version anti ban 2020। Scroll down करते हुए नीचे चले जाना है। कई सारे आपके पास सर्वर्स हैं जिनको भी यूज़ करते हुए इनको डाउनलोड कर सकते हैं। अलग अलग वर्जन्स पे सारे के सारे पड़े हुए हैं। तो फिलहाल मैं आपको रिकमेंड ये करूंगा आप इनमें से कोई भी एक डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करके उसको कर लेंगे आप इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद जैसे आप whatsapp पे लॉगिन करते हो, अपने मोबाइल नंबर को डालते हो, इसके बाद आप ओटीपी जाता है आपके मोबाइल नंबर पे और ओटीपी जाके आप उसको वेरीफाई करते हो। वेरीफाई करने के बाद आप whatsapp पे इंटर हो जाते हो, ठीक है। वही सारा का सारा प्रोसेस आपको फॉलो करना है। फॉलो करने के बाद आपका पेज जो है whatsapp का ओपन हो जाएगा। अब जब आपका पेज whatsapp ओपन होगा तो आपका कुछ ऐसे whatsapp ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मैं ऑलरेडी जो चैटिंग करता हूँ वहाँ पे पड़ी हुई है, चूंकि मैं तो उसमें आपको क्या-क्या ऑप्शंस मिलेंगे देखने के लिए वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए ऑप्शंस में इसमें आपको क्या एडिशनल चीज़ें मिल गई हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली आपका 15 सेकंड से बढ़कर वो स्टेटस साइज 45 सेकंड्स हो जाएगा। इससे सिर्फ इतना आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने से ही ये एक प्रॉब्लम तो आपकी सॉर्ट आउट हो जाएगी। अब वो बढ़ करके 15 सेकंड से हो जाएगा 45 सेकंड्स। इसके अलावा और क्या क्या आप एडिशनली अप्लाई कर सकते हो, इसके लिए मैं क्या करता हूँ, साइड में जो थ्री बटन्स दिए हुए इन पे मैं करता हूँ हिट। हिट करने के बाद फॉरवर्ड मोड्स जो सबसे टॉप पे लिखा हुआ उस पर मैं कर देता हूँ हिट। हिट करने के बाद नंबर वन पे लिखा हुआ प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, इस पे मैं कर देता हूँ हिट। हिट करने के बाद आपको यहाँ पर ढेरों ऐसे ऑप्शंस मिल जाएंगे जो आपके लिए होंगे काफ़ी हेल्पफुल। पहला ऑप्शन है फ्रीज लास्ट सीन। मैंने आपसे बताया था कि अपना फेक लास्ट सीन सेट कर सकते हो, तो जैसे आप इसको इनेबल कर दोगे तो इनेबल करने के बाद जिस समय आप हो, इस समय अभी हाल ही में ऑनलाइन, वही आपका फ्रीज हो जाएगा। आप बाद में ऑनलाइन आएंगे भी तो आने के बावजूद आपका जो लास्ट ऑनलाइन शो करेगा वो तब का शो करेगा जैसे ही आप इसको इनेबल कर दोगे, और वो परमानेंट तभी का शो करता रहेगा। इससे क्या होगा, आप एक फ्रीज करके अपना लास्ट सीन आप किसी के साथ भी फेक लास्ट सीन शेयर कर सकते हो। सामने वाले को यही लगेगा कि आप एक दिन पहले या दो दिन पहले लास्ट टाइम ऑनलाइन आए थे, जबकि आप उसके बावजूद आप ऑनलाइन प्रॉपरली आ रहे हो, आप लोगों से चैटिंग कर रहे हो, लेकिन सामने वाले को ये पता नहीं चलेगा। नंबर वन पे डिसेबल फॉरवर्डेड टैग। अभी होता क्या है, कोई इमेज हमारे साथ शेयर की गई है और हम उसे किसी के साथ शेयर करते हैं उस पर टैग करके, तो उसके साथ साथ होता क्या है, उसके साथ साथ नीचे फॉरवर्डेड लिख के चला जाता है। फिलहाल आप जैसे ही इसको इनेबल कर देंगे, इनेबल करने के बाद होगा क्या, ये फिलहाल मैंने यहाँ से इनेबल करके रखा हुआ है। इनेबल करने से बेनिफिट ये होगा, जब भी हम किसी के साथ कोई इमेज फॉरवर्ड करेंगे, किसी की हमें जो फॉरवर्ड की गई है, तो उसके नीचे फॉरवर्ड टैग नहीं लग के जाएगा, इमेज सिंपली चली जाएगी, ठीक है। तो इसको इनेबल करने से ये बेनिफिट हो जाएगा। हाइड व्यू स्टेटस सबसे काफ़ी बेनिफिशियल चीज़ इसमें ये है कि अगर आप किसी का स्टेटस व्यू करते हो और आप चाहते हो कि सामने वाले को ये पता ना चले कि आपने उनका स्टेटस देख लिया है, आप इसको इनेबल कर लीजिए। इससे होगा क्या, कोई भी वीडियो आप अगर देखेंगे किसी के द्वारा जो स्टेटस में अपलोड किया गया है, सामने वाले को कभी ये पता ही नहीं चलेगा कि आपने उनका स्टेटस देखा है। ठीक है, डिलीट स्टेटस से क्या होगा, सपोज किसी ने कोई स्टेटस डाला और बाद में उसको कर लिया डिलीट। डिलीट करने से क्या होगा, किसी के लिए भी डिलीट हो जाएगा, लेकिन अगर उसने एक बार स्टेटस में डाला है तो वो आपके लिए डिलीट नहीं होगा। इसको आप ऑन करेंगे तो वो स्टेटस में आपके लिए हमेशा बना रहेगा। एंटी डिलीट Messages से क्या होगा, कोई बंदा अगर आपके लिए कोई मैसेज सेंड करता है और सेंड करने के बाद उसको कर देता है डिलीट, तो व्हाट्सएप में प्रॉब्लम ये आती है कि व्हाट्सएप में अगर कोई मैसेज आपको सेंड करता है उसके बाद वो डिलीट कर देता है तो आपके अकाउंट से भी डिलीट हो जाता है। लेकिन अगर आप इसको यूज़ करोगे तो इससे अगर आपको किसी ने एक बार मैसेज सेंड कर दिया तो वो डिलीट करेगा भी, लेकिन आपके लिए वो मैसेज डिलीट नहीं होगा। अगला वाला ऑप्शन कहता है show blue ticks after reply. किसी ने आपको मैसेज सेंड किया और आपने उसको रीड कर लिया, लेकिन फिर भी सामने वाले को ब्लू टिक्स नहीं दिखाई देंगे। ब्लू टिक्स तब दिखाई देंगे जब आप उनको कोई रिप्लाई करोगे। ऐसे होगा क्या, सामने वाला इसी वहम में रहेगा कि आपने अब तक उसके Messages को रीड नहीं किया है। अगर आप ये दर्शाना चाहते हो कि नहीं मैंने Messages को रीड कर लिया, तो कुछ भी आप सिंपली हाई एंड हेलो कुछ लिख के भेज देंगे तो ऑटोमेटिकली उसमें ब्लू टिक्स लग जाएंगे। तो ये भी काफ़ी बेनिफिशियल यहाँ पर एक ऑप्शन है जिसका आप यूज़ कर सकते हो। कहने के लिए नीचे और सिक्योरिटी के भी कई सारे ऑप्शंस हैं जिसमें आप फिंगरप्रिंट अप्लाई कर सकते हो, पैटर्न लॉक अप्लाई कर सकते हो। इसको जैसे ही आप ऑन करोगे, ऑन करने के बाद ये सारे के सारे काम करेंगे। आमतौर पर लोग सिक्योरिटी लिए करते क्या है, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पे जाके इंस्टॉल करते हैं, जिससे क्या हो व्हाट्सअप उनकी बिना मर्जी के ओपन ही ना हो, वो एप्लीकेशन रोकेगा उसको। लेकिन ऑलरेडी इस व्हाट्सएप पे, gb whatsapp पे ऑलरेडी यहाँ पर व्हाट्सएप लॉक का फीचर दिया हुआ है। इससे करेंगे कि आप लॉक कर देंगे तो ऑटोमेटिकली फिंगरप्रिंट या पैटर्न से ही आपका व्हाट्सएप ओपन होगा। तो फिलहाल मैं इसको डिसेबल कर देता हूँ। ये सारी की सारी चीज़ें आप अप्लाई करेंगे, काफ़ी बेनिफिशियल है। इसके अलावा बेनिफिट है gb whatsapp को इंस्टॉल करने से, इसमें बहुत अच्छी अच्छी थीम्स है। नंबर दो पे एफ एम थीम्स आपको दिख रहा होगा, इस पे हिट करेंगे, डाउनलोड योर थीम्स पे चले जाएंगे तो ढेरों ऐसी थीम्स हैं जिनको आप डाउनलोड कर सकते हो। काफ़ी अच्छा विजुअल इफेक्ट्स आएगा, देखने में काफ़ी अच्छा डिस्प्ले आएगा। आप उनको डाउनलोड करके उनको आप अप्लाई कर सकते हो। फिलहाल मैंने अप्लाई करके रखा, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा मैंने अप्लाई करके रखा हुआ है। तो I am sure अब तक आपका डाउट क्लियर हो गया होगा, आपको पता चल गया होगा। अगर आपको अपने व्हाट्सएप स्टेटस का साइज 15 से 30 सेकेंड्स या 45 सेकेंड्स करना है तो कैसे करेंगे, सिंपल से आप इस ट्रिक को फॉलो कर लीजिए। Messages का आपने जो ऑलरेडी बैकअप लिया हुआ था उसे रिस्टोर करेंगे तो आपके वहाँ पे भी आ जाएगा। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आए इसे लाइक करिए, वीडियो आपको लगा कैसा कमेंट सेक्शन पे लिख दीजिए, कोई सजेशन हो उसे भी लिख दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। बहुत जल्द हम फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखिए। Bye bye, take care.